गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सैंपल पेपर सॉल्व करेंगे। सैंपल पेपर के एक से लेके पाँच तक प्रश्न करेंगे। पहला है भाग क। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दें। स्वास्थ्य मनुष्य का सबसे बड़ा धन है। स्वस्थ मनुष्य ही जीवन में सुखी रहता है। हर कार्य निश्चित समय पर करने से शरीर स्वस्थ रहता है। ठीक समय पर सोना एवं ठीक समय पर उठना स्वस्थ रहने के लिए अति ज़रूरी है। यह महान बनने की, स्वस्थ रहने की कुंजी है। हमारा स्वास्थ्य भोजन पर बहुत अधिक निर्भर करता है। अधिक मसाले वाले तैलीय भोजन सेहत के लिए हानिकारक होते हैं और अनेक बीमारियों का को आमंत्रण देते हैं। इसलिए हमारा भोजन ताज़ा, संतुलित व सादा होना चाहिए। ये था हमारा गद्यांश। आगे हैं प्रश्न उत्तर जो हमने इस गद्यांश में से ढूँढने हैं। प्रश्न एक, अधिक शब्द का विपरीत आर्थक शब्द क्या होगा? हमारे पास चार विकल्प हैं, ज़्यादा, कम, घट, बहुत। हाँ जी, अधिक शब्द का विपरीत आर्थक शब्द मतलब उल्टा। अधिक का विपरीत आर्थक है कम, जो दूसरा विकल्प है वो सही है। दूसरा प्रश्न, उपरोक्त गद्यांश के अनुसार स्वस्थ रहने की कुंजी क्या है? चार विकल्प हैं, अधिक भोजन करना, समय का निरादर करना, समय पर सभी कार्य करना, अधिक समय तक सोना। हाँ जी, इसमें से सही विकल्प कौन सा है? तीसरा विकल्प जो है वो सही है, समय पर सभी कार्य करना। तीसरा प्रश्न है, सोच कर बताएँ, डैश मनुष्य का सबसे बड़ा धन है। चार विकल्प हैं, सोना, स्वास्थ्य, चांदी, पैसा। हाँ जी, सबसे बड़ा धन क्या है? बिल्कुल, दूसरा जो विकल्प है वो सही है, स्वास्थ्य मनुष्य का सबसे बड़ा धन है। प्रश्न नंबर चार, कार्य शब्द को हम क आर य अ भी लिख सकते हैं, तो निर्भर शब्द को हम कैसे लिखेंगे? हाँ जी, कार्य शब्द को हम क आर य अ भी लिख सकते हैं, तो बताएँ निर्भर शब्द को हम कैसे लिखेंगे?
ध्यान से देखिए, चार विकल्प हैं। जी हाँ, तीसरा विकल्प जो है वो हमारा सही है। न ई र भ अ र अ। अब लास्ट में है पांचवा प्रश्न, स्वस्थ का समान अर्थ वाला शब्द क्या होगा? समान अर्थ शब्द हमने जो है वो ढूंढना है। रोगी, बीमारियां, बीमारियों से ग्रस्त, बीमार या सेहतमंद। स्वस्थ का समान अर्थ शब्द है सेहतमंद। जो आखिरी विकल्प है वो हमारा सही है, सेहतमंद। Thank you.